Hello friends, easy to cook में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं Mysore Bonda की रेसिपी। ये रेसिपी बनाने में आसान है, साथ ही आप इसे breakfast या फिर शाम के स्नैक्स में ले सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं Mysore Bonda की रेसिपी। Mysore Bonda बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप Maida, एक चौथाई कप चावल का आटा यानी कि rice flour, थोड़ा सा baking soda यानी कि जो खाने का सोडा है, इसके साथ हम ले रहे हैं जीरा, नमक स्वाद अनुसार, आधा कप दही और साथ ही इसमें हम डालेंगे अदरक और मिर्ची। तो बस इतने ही इंग्रेडिएंट्स के साथ बनाएंगे ये रेसिपी। सबसे पहले एक बर्तन में आप दही डाल दें। ये होममेड दही है, इसकी रेसिपी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में शेयर कर दूंगी। इसे थोड़ा सा ऐसे मिला लें क्योंकि ये काफ़ी थिक होती है। अब इसमें हम डालेंगे Maida एक कप। इसके साथ ही इसमें हम डालेंगे ये चावल का आटा, ये एक चौथाई कप। और अब इसमें हम बाकी के इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ ये अदरक और मिर्ची। अगर आपके पास नारियल है तो आप इसमें नारियल भी डाल सकते हैं, लेकिन ये ऑप्शनल है। साथ ही इसमें हम डालेंगे ये cumin seeds यानी कि जीरा। ये एक चौथाई चम्मच हम इसमें डालेंगे baking soda यानी कि जो खाने का सोडा होता है। और साथ ही इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। ये देखिए ऐसे। एक बार हम सारे इंग्रेडिएंट्स को ड्राई मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसे मिला के दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो बैटर है ये अब तैयार हो गई है। आप देख सकते हैं जिस तरह का वड़ा का बैटर होता है बिल्कुल वैसा ही बैटर हमने बनाया है। मतलब ना ये बहुत पतला है ना ही ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी है। तो बस इसे आप ढक के रख दें लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक। तो चलिए बीस मिनट हो चुके हैं, एक बार देख लेते हैं। दही और baking soda का जो एरिएशन है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, इसलिए ये बहुत जल्दी फूल जाती है ये बैटर। तो हाथों को गीला करें इस तरह से और फिर थोड़ा सा बैटर हाथ में इस तरह से लें और इसे कढ़ाई में डाल दें। ये देखिए यहाँ पर मैंने तेल पहले से गर्म करके रखा था कढ़ाई में। सेम प्रोसेस से हम बाकी के जो बैटर है इससे भी ये बोंडा बना लेंगे इसी प्रोसेस से। बीच बीच में हाथों को गीला करना ना भूलें, वरना यह हाथ में बहुत ज़्यादा चिपकता है। तो यहाँ पर हम एक साइड को अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं और फिर बीच बीच में आप इसे पलट लें ताकि दोनों तरफ से अच्छी तरह से कुक हो जाए। ये देखिए इसमें ये गोल्डन ब्राउनिश कलर अब आ गया है। तो एक बार और थोड़ा सा पलट लेंगे और उसके बाद जो एक्सेस ऑयल है इसे आप स्ट्रेन कर लें और एक टिश्यू पेपर पे निकाल दें।
सेम प्रोसेस से बाकी जो बोंडा है उसे भी निकाल दें। इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है, खाने में भी बहुत टेस्टी है। और आपने देखा ना कि बनाने में ये कितना आसान है। तो बस यहाँ पर ये Mysore Bonda की रेसिपी बिल्कुल तैयार हो गई है। इसे आप सुबह भी खा सकते हैं, आप चाहें तो आप इसे चाय के साथ भी ले सकते हैं। ये रेसिपी खाने में बहुत ही मज़ेदार है और बहुत ही टेस्टी है। यहाँ पर मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कैसे दिखता है। तो ये देखिए, ये जो Mysore Bonda है ये अंदर से इस तरह का होता है और बाहर से थोड़ा सा क्रिस्पी होता है। तो फ्रेंड्स, हम उम्मीद करते हैं कि आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ ये रेसिपी को ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में हमें बताएं कि आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी। हमारे चैनल को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।